R S C E R T N S quiz abhyas कक्षा दस, सब्जेक्ट है मैथ और दिनांक दी गई है आपको 16 अक्टूबर 2021। आज की जो quiz है वो एन एस से संबंधित है। तो आइए इन quiz के सभी क्वेश्चनों को हम देख लेते हैं। सबसे पहला है, दो त्रिभुज सर्वांग सम होते हैं यदि, तो सर्वांग सम का मतलब होता है दोनों त्रिभुज हैं वो उनके हर भाग वो बराबर होने चाहिए, यानी एक दूसरे के बराबर दिखे वो, यानी एक दूसरे के समान दिखते हैं और जब उन्हें एक दूसरे के ऊपर रखा जाता है तो वो एक दूसरे को ढक लेते हैं। ऑप्शन नंबर दो इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, यदि त्रिभुज डी ई एफ और जी एच आई के कोण भुजाएं संगतता डी ई एफ और जी एच आई के अंतर्गत समान है तो इनमें से कौन सा सही है? यानी इनकी भुजाएं और कोण संगत के रूप में समान है, तो यहाँ पर त्रिभुज जो डी ई एफ और त्रिभुज जी एच आई, यहाँ पर क्रम का भी ध्यान में रखा जाता है। डी ई एफ है तो इधर जी एच आई आएगा, दोनों क्या होंगे, सर्वांग सम होंगे। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा त्रिभुज डी ई एफ और ये जो निशान है ये सर्वांग सम का है, जी एच आई। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले क्वेश्चन में आपको यहाँ पर दो डायग्राम दिए गए हैं, तीन डायग्राम दिए गए हैं और इनसे हमें बताना है कि कौन कौन से त्रिभुज हैं वो सर्वांग सम है। तो यहाँ पर देखिए हम, ए बी भुजा बारह सेमी है, तो इसमें तो बारह सेमी कोई है ही नहीं, और सर्वांग सम होते हैं जो दोनों आपस में बराबर हों, एकदम एक दूसरे के ऊपर रखें तो ढके जाए। तो यहाँ पर ये बारह है, इसमें ये बारह सेंटीमीटर है, इसमें आठ सेमी है, इसमें ये आठ सेमी है, इसमें ये पंद्रह सेमी है, इसमें पंद्रह सेमी है, यानी ये दोनों त्रिभुज बराबर है। कोण की बात करें हम तो बत्तीस तिरपन पिचानवे, बत्तीस तिरपन और पिचानवे, तो त्रिभुज एक और त्रिभुज दो क्या है आपस में सर्वांग सम है। इसका क्वेश्चन देखते हैं क्या है, कौन से त्रिभुज सर्वांग सम है, तो एक और दो। अगला क्वेश्चन है वो भी सेम इसी प्रकार आपको दिया गया है, त्रिभुज A B C, U S T और एल के जे। यहाँ पर भी हम भुजाओं का देखें तो इसमें सात सेमी है, इसमें ये भुजा सात सेमी है, इसमें कोई सात सेमी है ही नहीं, तो ये तो बड़ा हो गया वैसे ही। तो इसके सात सेमी, ये सात सेमी, इधर ये पाँच सेमी, इसमें पाँच सेमी, ये नौ सेमी, ये नौ सेमी, यानी तीनों भुजाएं बराबर है। कोण की बात करें हम तो पिचासी साठ और पैंतीस है यहाँ पर, यहाँ पर भी पिचासी साठ और पैंतीस है, यानी त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज दूसरा कौन सा है, एस टी यू, त्रिभुज एस टी यू दोनों क्या है आपस में सर्वांग सम है। देखते हैं क्वेश्चन क्या, कौन सही विकल्प को चुनिए, तो त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज यू एस टी सर्वांग सम है। अगला क्वेश्चन है, सर्वांग सम त्रिभुजों के संगत अवयव, तो संगत अवयव का मतलब है एक भुजा दूसरी भुजा की क्या होती है, सर्वांग सम होती है, यानी समान होती है। कोण है वो भी आपस में क्या होते हैं, सर्वांग सम होते हैं, तो सभी अवयव आपस में सर्वांग सम होते हैं। अगला क्वेश्चन है, यदि एक समांतर श्रेणी का एनवां पद तीन एक्स माइनस पाँच हो तो उसका पांचवा पद क्या होगा, तो उसका पांचवा पद होगा दस।
इन सभी क्वेश्चनों को मैं आगे इस वीडियो के अंत में आपको समझा देता हूँ, पहले इनका आंसर हम देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, समांतर श्रेणी चार नौ चौदह दो सौ चौवन में ए आठ माइनस ए चार का मान क्या होगा? तो यहाँ पर इसका मान है वो आएगा बीस। इस वीडियो के अंत में सभी क्वेश्चन मैं आपको समझा देता हूँ कि बीस कैसे आएगा। अगला क्वेश्चन है, समांतर श्रेणी सात तेरह उन्नीस दो सौ इकतालीस का मध्य पद, तो मध्य पद आएगा एक सौ इक्कीस एक सौ सत्ताईस। अगला है, प्रथम एन प्राकृत संख्याओं का योगफल क्या होगा? तो ये तो सीधा सूत्र होता है, प्राकृत संख्याओं का योगफल हमें निकालना है, तो इसका सीधा सूत्र होता है एन इंटू एन प्लस एक बटा दो। यानी हमें अगर एक से दस तक की संख्याओं का योग निकालना है तो यहाँ पर हम दस लिखेंगे, एन का मान कितना आ जाएगा दस, तो दस इंटू दस प्लस एक बटा दो, क्रम से होनी चाहिए संख्याएं। तो इसका सीधा सूत्र है N into N plus one बटा दो। और सबसे लास्ट क्वेश्चन है, एक एपी में पचास पद है जिसका तीसरा पद बारह है और अंतिम पद एक सौ छः है, तो उसका उनतीसवां पद ज्ञात कीजिए। तो उनतीसवां पद आएगा सिक्सटी फोर। तो क्वेश्चन आपको यहाँ पर दिया गया है, यदि एक समांतर श्रेणी का एनवा पद तीन एक्स माइनस पाँच है तो इसका पांचवा पद हमें ज्ञात करना है। तो देखिए एनवा पद का सूत्र क्या होता है, ए एन बराबर A plus N minus one into D, और एनवा पद हमें कितना दे रखा है तीन एक्स माइनस पाँच, तो ए एन बराबर हम लिख देंगे तीन एक्स माइनस पाँच। अब हम सबसे पहले पहला पद निकालेंगे, पहला पद निकालेंगे तो ये क्या हो जाएगा ए वन हो जाएगा, तो एक्स की जगह हम एक रख देंगे तो कितना आ जाएगा तीन गुणा एक माइनस पाँच, तीन आएगा, तीन में से पाँच घटाएंगे तो कितना आएगा माइनस का दो। तो प्रथम पद तो कितना आ गया, प्रथम पद को हम ए वन भी लिख सकते हैं या ए भी लिख सकते हैं, तो कितना आ गया माइनस दो। इसी प्रकार हम दूसरा पद भी निकाल सकते हैं, तो तीन गुणा दो माइनस पाँच हो जाएगा, तो कितना आएगा एक आएगा। ए थ्री निकालेंगे चार आएगा, ए फोर निकालेंगे सात आएगा, और हमें क्या निकालना है पाँचवा पद निकालना है, यानी ए फाइव निकालना है। तो ए फाइव बराबर क्या हो जाएगा, यहाँ पर एक्स की जगह क्या रख देंगे फाइव रख देंगे, तो three into five minus five यानी पंद्रह माइनस पाँच बराबर कितना आ गया दस, तो ए फाइव फाइव का मान कितना आएगा दस आएगा। अगला क्वेश्चन है, समांतर श्रेणी चार नौ चौदह फिर डैश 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 लास्ट का पद है दो सौ चौवन के ए आठ माइनस ए चार का मान क्या होगा, यानी ये जो समांतर श्रेणी है इसका आठवें पद में से हम चौथे पद को घटाएंगे तो कितना बचेगा। तो हम सबसे पहले इसका आठवां पद और चौथा पद निकालेंगे और फिर उनका घटाव कर देंगे। तो देखिए इस श्रेणी के लिए ए का मान कितना है, ए क्या होता है प्रथम पद होता है, तो ए का मान तो हो गया चार। डी कितना होता है सार्वंतर होता है, यानी दूसरे पद में से प्रथम पद को हम घटाएंगे तो कितना बचेगा पाँच, तो डी का मान आ गया पाँच, ए का मान आ गया चार। हमें क्या निकालना है आठवां पद निकालना है और चौथा पद निकालना है। तो सबसे पहले हम निकालेंगे आठवां पद। तो किसी कोई भी पद निकालने का जो सूत्र होता है वो होता है ए एन बराबर A plus N minus one into D, जहाँ ए एन क्या है जो पद निकाल रहे हैं वो है, ए क्या है प्रथम पद है, एन पदों की संख्या है और डी क्या है सार्वंतर है।
हमें आठवां पद निकालना है तो ए आठ बराबर क्या हो जाएगा, ए प्लस आठ माइनस वन इंटू डी। तो यहाँ पर ए की जगह तो हम रख देंगे चार, एन की जगह क्या आ गया आठ माइनस एक और डी कितना है पाँच, यानी ए तो चार है और डी पाँच है तो डी आ गया पाँच। तो चार प्लस आठ माइनस एक करेंगे कितना आएगा सात, और सात को पाँच से गुणा करेंगे तो पैंतीस, पैंतीस प्लस चार कितना आ गया उनचालीस। इसी प्रकार हम ए फोर निकालेंगे तो four plus four minus one into five तो कितना आएगा उन्नीस। तो आठवां पद आ गया उनचालीस, चौथा पद आ गया उन्नीस, दोनों का अंतर निकालेंगे तो कितना आ जाएगा बीस। ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर आपको एक समांतर श्रेणी दी गई है सात तेरह उन्नीस लास्ट में दो सौ इकतालीस के मध्य पद ज्ञात करो, यानी इसका बीच का पद हमें ज्ञात करना है। तो देखिए ए बराबर सात है प्रथम पद, डी बराबर छः है सार्वंतर है, और ये दो सौ इकतालीस का अंतिम पद है यानी ए एन है। एन का मान हमें नहीं पता कि इस श्रेणी में कितने पद है, तो इसको लिख देंगे हम ए एन बराबर दो सौ इकतालीस। ए एन का सूत्र क्या होता है, A plus N minus one into D. A N का मान कितना है दो सौ इकतालीस, ए का मान है सात, एन माइनस वन और डी का मान कितना है छः है। तो इस समीकरण को हम सोल्व करेंगे, सात प्लस का है इस साइड में आएगा माइनस का हो जाएगा, तो दो सौ इकतालीस से सात घटाएंगे दो सौ चौंतीस, छः फिर भाग में आ जाएगा दो सौ चौंतीस के तो आएगा उनचालीस, और एन माइनस वन है माइनस वन इधर आएगा तो प्लस का वन, तो उनचालीस प्लस एक चालीस आ गया। यानी टोटल पद कितने हैं इसमें चालीस पद है। अब चालीस पद है तो हमें बीच के पद निकालने, तो चालीस में हम दो का भाग देते हैं तो कितना आएगा बीस आएगा, यानी एक तो ए ट्वेंटी निकालना है और एक ए ट्वेंटी वन निकालना है, ये दो पद आएंगे इसके बीच के पद, यानी ए बीस का मान निकालना और ए इक्कीस का मान निकालना है। तो सेम ऐसे ए ट्वेंटी का मान क्या हो जाएगा, तो A plus N minus one into D इसका सूत्र होता है, तो ए का मान हो गया सात, एन बीस है यहाँ पर, तो बीस माइनस एक इंटू छः, तो ए बीस का मान आ जाएगा एक सौ इक्कीस। और इसी प्रकार हम ए ट्वेंटी वन का मान निकालेंगे तो ये कितना आ जाएगा एक सौ सत्ताईस। इसके बाद देखते हैं अगला क्वेश्चन। एक एपी में पचास पद है, टोटल पद कितने हैं पचास, यानी एन का मान कितना हो गया पचास, जिसका तीसरा पद बारह है, यानी ए थर्ड का मान कितना है बारह, और अंतिम पद यानी ए पचास का मान कितना है एक सौ छः है। तो इसका उनतीसवां पद हमें ज्ञात करना है। तो देखिए कुल पद कितने हैं पचास, तो एन का मान हो गया पचास, ए थ्री कितना है बारह और ए पचास कितना है एक सौ छः, और ए गुण उनतीस हमें निकालना है। तो देखिए इसको हम सोल्व करते हैं। ए थ्री का मान दिया गया है बारह, ए थ्री का सूत्र क्या होता है A plus three minus one into D बराबर बारह, यानी ए थ्री जो है इसका सूत्र होता है, ए एन का जो सूत्र होता है वो होता है A plus N minus one into D.
ये सूत्र होता है। अब अगर हम यहाँ पर थ्री दे रखा है तो एन की जगह हम थ्री रखेंगे तो ये ए थ्री का सूत्र हो जाएगा, तो A plus three minus one into D. अगर यहाँ पर पचास रखते हैं तो ए पचास हो जाएगा, ए प्लस पचास माइनस एक इंटू डी। तो इसी प्रकार इसको हम सोल्व करते हैं। तो ए थ्री का क्या हो गया, A plus three minus one into D बराबर कितना आ गया, बारह। तो ए प्लस टू डी बराबर बारह, समीकरण नंबर एक आ गई, रेखिक समीकरण आ गई। इसी प्रकार दूसरा जो है ए पचास बराबर एक सौ छः है, इसको सोल्व करते हैं तो ए प्लस पचास माइनस वन इंटू डी बराबर एक सौ छः, तो ए प्लस उनचास डी बराबर एक सौ छः, ये समीकरण नंबर दो आ गई। अब समीकरण एक और दो को हम रेखिक समीकरण है, इनको चाहे विलोपन विधि से हल कर सकते हैं, चाहे प्रतिस्थापन विधि से हल कर सकते हैं। तो एक और दो को जब हम सोल्व करते हैं तो ए प्लस टू डी बराबर बारह, ए प्लस उनचास डी बराबर एक सौ छः, यहाँ पर एक का जो गुणांक है वो समान है तो हम घटा देंगे, घटाएंगे तो निशान बदल जाएंगे, ये दोनों कट के दो डी में से उनचास डी घटाएंगे माइनस का सैंतालीस डी, और बारह में से एक सौ छः घटाएंगे तो माइनस का चौरानवे, माइनस से माइनस कट गया, सैंतालीस इधर भाग में आएगा तो चौरानवे बटे सैंतालीस, तो डी का मान कितना आ गया दो। डी का मान दो है, समीकरण एक में रख देंगे यहाँ पर, तो क्या आ जाएगा ए प्लस दो गुणा दो बराबर बारह, ए बराबर आ जाएगा बारह माइनस चार, क्योंकि प्लस का रहेगा ये चार, इधर जाएगा तो माइनस का, तो ए का मान आ गया आठ। अब ए का मान आठ है और डी का मान कितना है यहाँ पर दो, इन दोनों से हम ए उनतीस का मान निकाल देंगे। तो ए उनतीस का सूत्र क्या हो जाएगा, ए प्लस उनतीस minus one into D, A का मान आठ है और ये अट्ठाईस हो गया, डी का मान दो है, अट्ठाईस दूनी छप्पन, छप्पन में आठ जुड़ेंगे तो चौंसठ इसका आंसर हो जाएगा। तो aaj ki quiz के टोटल ये क्वेश्चन थे जिसके आंसर हमने कर लिए हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।